Jaadugar मूवी का जब ट्रेलर रिलीज किया गया था तो मुझे वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था, क्योंकि उसके अंदर जितनी भी चीज़ें देखने को मिली थी उस ट्रेलर में काफ़ी ज़्यादा फनी थी। तो लगा था कि यार ये जब मूवी आएगी तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट हमें मिलने वाला होगा। और आखिरकार ये जो मूवी है, Jaadugar जो मूवी है, वो Netflix के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज कर दी जाती है। तकरीबन जो इसकी लेंथ है वो तीन घंटे के आसपास है, मतलब कि तीन घंटे से दस मिनट कम ही है, इतनी ज्यादा लेंथ थी ये जो मूवी बनाई गई है। अब वो अलग बात है, इसको लेंथ ही कहें या नहीं कहें वो आगे चलकर इसी वीडियो के अंदर हम डिस्कस कर लेंगे। खैर, जब मैंने इसकी लेंथ जब देखी थी तो मुझे लगा यार कहीं एक साथ Netflix ने पूरी की पूरी वेब सीरीज ही तो ना रिलीज कर दी हो, क्योंकि तीन घंटे की लगभग एक वेब सीरीज आ जाती है। खैर वैसा नहीं था, ये मूवी थी। अब इस मूवी की कहानी की चर्चा कर लेते हैं। जैसा हमें ट्रेलर में देखने को मिलता है, एक मीनू नाम का एक व्यक्ति होता है जिसको फुटबॉल से काफी ज्यादा नफरत है। अब वो नफरत क्यों है उसका रीजन मूवी के अंदर दिखाया जाता है और वो रीजन भी हमें काफी ज्यादा वैलिड लगता है। अब यहां पर ये जिससे प्यार करता है, मतलब कि जो मीनू है वो किसी दिशा नाम की लड़की से प्यार प्यार करता है और वही लड़की इसको कहती है कि देखो तुम मुझसे प्यार करते हो तो तुम्हें फुटबॉल खेलना होगा। ये सारी चीजें आपको ट्रेलर में देखने को मिलती हैं, ऐसा नहीं है कि मैं आप लोगों को स्पॉइलर दे रहा हूं, मैं कोई भी स्पॉइलर नहीं दे रहा हूं। अब यहां पर जो इसके सामने शर्त आती है या फिर जो भी इसके सामने बातें रखी जाती है मीनू के सामने कि भैया देखो तुम मुझसे प्यार करते हो तो फुटबॉल खेलना पड़ेगा, ये लड़की का चक्कर सच्ची कह रहा हूं बहुत ज्यादा खतरनाक होता है। अब मीनू को ना चाहते हुए चीजें वो करनी पड़ती हैं, मतलब जो वो नहीं चाहता है, यही तो बात मैंने बोली है। अब क्या सब चीजें होती हैं, कैसे वो चीजें होती हैं, मीनू क्या करता है क्या नहीं करता है, इन तमाम बातों के लिए तो देखो आप लोगों को ये मूवी देखनी पड़ेगी। हम तो चर्चा करेंगे कि मूवी में कितना अच्छा है और कितना ज्यादा खराब चीजें हमें देखने को मिलती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो मूवी में मुझे सबसे ज्यादा अच्छी चीज लगी है कि मूवी टोटली पूरी तरीके से प्रोपोगंडा फ्री रखी गई है। मतलब ऐसा नहीं है कि जितना हम बॉलीवुड की कंटेंट को हम देखते हैं कि उसके अंदर कोई ना कोई बकवास सब प्रोपोगंडा हमारे सामने रख दिया जाता है। उनका फोकस एंटरटेनमेंट की तरफ ना होकर दूसरी चीजों के ऊपर ज्यादा होता है, लेकिन ऐसा इस मूवी में नहीं है। प्रोपोगंडा बिल्कुल भी नहीं है, एंटरटेनमेंट के ऊपर ही फोकस करती है, जो मुझे काफी ज्यादा पसंद आई। दूसरी इस चीज मूवी के अंदर मुझे सबसे बढ़िया जो चीज लगी, सबसे इंटरेस्टिंग जो चीज मुझे लगी, वो है इस मूवी में जितनी भी डायलॉग हैं वो आपको बहुत ज्यादा हंसाएंगे, आपको बहुत ज्यादा अच्छे लगेंगे। और एक मोमेंट ऐसा होता है इन डायलॉग का कि भाई वो परफेक्ट टाइमिंग पे बोले गए हैं। मीनू का कैरेक्टर आप लोगों को काफी ज्यादा पसंद आने वाला है। जीतू भैया यानी Jitendra Kumar ने इस कैरेक्टर को प्ले किया। डेफिनेटली उनके जो एक्सप्रेशन आप देखेंगे या जो लास्ट की एक एंडिंग आती है, लैंडिंग में मतलब लास्ट में एंडिंग ही आती है, अब एंडिंग में जो इनके एक्सप्रेशन दिए जाते हैं सुबहान अल्लाह, माशा अल्लाह, चुमेश्वर लेवल की उन्होंने परफॉर्मेंस दी है, बहुत बढ़िया। मतलब वो चीज देखकर दिल गार्डन गार्डन हो गया, इतनी बढ़िया तरीके से उन्होंने उस चीज को प्ले किया है। मतलब इसमें जितने भी कलाकार हैं उन्होंने ऐसा नहीं है कि किसी ने कम किया, हर एक ने अपना मतलब कि मैं कहूंगा कि हंड्रेड परसेंट उन्होंने अपनी मेहनत दी है यहाँ पर, और बहुत बढ़िया तरीके से हमारे सामने मूवी आती है। अब देखो स्टोरी इतनी ज्यादा इंटरेस्टिंग नहीं है, लेकिन जिसमें जितने भी करेक्टर हैं उन्होंने अपना प्ले इतना बढ़िया तरीके से निभाया है कि वो आप लोगों को काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगेगी। यानी मूवी की स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग लगेगी, इसमें डायलॉग डिलीवरी काफी अच्छी है, वो आपको बहुत ज्यादा अच्छे लगेंगे। यानी इन सब चीजों ने मिलाकर मूवी आप लोगों के सामने बहुत बढ़िया तरीके से रिप्रेजेंट होती है। जो इसके अंदर मुझे पसंद नहीं आया वो है मीनू के करेक्टर को इन्होंने ज्यादा मतलब खुलकर हमारे सामने नहीं रखा। बहुत सारी चीजें थी जो मीनू के करेक्टर को हमें जाननी थी, इसका एक तरीके से जैसा चरित्र जैसा व्यवहार हमारे सामने आ रहा था, डेफिनेटली वो इंटरेस्टिंग आपको पसंद आएगा और मुझे भी काफी ज्यादा वो पसंद ही आया। लेकिन कहीं ना कहीं एक इच्छा थी कि यार इस करेक्टर के बारे में और अच्छे से बताएं, डीपली हमें बताना चाहिए था ताकि हम इससे बहुत ज्यादा कनेक्ट हो पाते, लेकिन वैसा नहीं होता। ये मुझे पर्सनली फील हुआ है, शायद आप लोगों को वैसा फील नहीं हो सकता, मैं अपनी राय बता रहा हूं, ऐसा मत बोल देना कि यार तुम्हें देखना नहीं आता ये सब, वो, वो तो वैसे भी बोलोगे। और जो इस मूवी की एंडिंग है वो भी आप लोगों को पसंद आएगी, उसमें इमोशनल ड्रामा भी रखा गया है। मतलब इस मूवी में आपको इमोशन, आपको एक तरीके से स्पोर्ट्स, थोड़ा बहुत उसका स्पोर्टी लुक जो आपको देखने को मिलेगा, फुटबॉल जो इसमें देखने को मिलती है हमें, वो ठीक ठाक इन्होंने मतलब डायरेक्ट किया है। बहुत अच्छा तो मैं नहीं कहूंगा कि बहुत बढ़िया शॉट इन्होंने दिखा दिया, लेकिन हाँ हम उससे अच्छे से रिलेट कर पाते हैं। हम मान लेते हैं कि यहाँ यहाँ पर फुटबॉल मैच चल रहा है और ऐसे करने की कोशिश की गई, वो अच्छा लगता है हमके। और फिर इसके बाद आता है इसमें जो कॉमेडी है, मुझे कॉमेडी काफी ज्यादा पसंद आई है इसमें, खासकर जो डायलॉग डिलीवरी है एट एट पॉइंट के ऊपर, बहुत बढ़िया टाइमिंग के ऊपर जो डायलॉग डिलीवरी की गई है। Jitendra Kumar यानी जो जीतू भैया हैं उनके द्वारा जो बॉडी लैंग्वेज यूज की गई अपने डायलॉग को डिलीवर करते समय, वो बहुत अच्छा लगेगा, मुझे बहुत ज्यादा वो पसंद आई है। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 7.5 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो मैं आप लोगों को रिकमेंडेड करूंगा कि आप जाकर ये मूवी डेफिनेटली देखिए, बहुत अच्छी मूवी है। ऐसा नहीं है कि इसमें कोई खराब चीजें देखने को मिले या फिर कुछ भी ऐसी एक्स्ट्रा जो आप परिवार के साथ ना देख पाए, वो ऐसा कुछ नहीं है। मूवी अच्छी है, ना कोई गाली गलोच है, एक बढ़िया फैमिली मूवी मैं इसको कह सकता हूँ। तो जिन्होंने नहीं देखी वो डेफिनेटली इस मूवी को एक बार ट्राई करें। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।